हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं हमारे जर बेल कर बेल देखे येल कर दो पहुत कर दो आज और जल्जी पहुच जगा उनस सब्सक और दूमा जी आज तो रोको रुको रुको अजयन की काहल अरे अभी तो यही था करिश को साइकल तो खड़ाब नहीं हो गई तरो जाके निक्क्या के जेंगे जेंगे मैं यहा हूँ आवा तो सर्फ जारी चलो जेंगे जेंगे काओ जेंगे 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 जांगे ऑष्रऑ क्या हो जांगे को हैंगे गांगे यह गिण ऊछफ geography तुम्हें गिरे कैसे? मैं तुम्हें आगया जादा था इसे शॉटकाट बाया और गड़ा नहीं दिखाई दिया और गिर गिर गया तुम्हें अशे क्यों किया? उस पर चिल्लाने का कुण फारदा नहीं उससे बहाद निकालना अर्या जड़े निकालो अर्या समाल के समाल के अरे मेरे साइकल अरे तु तो पहले उपर आजा साइकल बार्ने की जिल ले लेंगे आजा शंकी समाल के आजा अर्या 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 बद बुरी सतरे से ठूटी है यह खोपड़ी खोपड़ी आए फिर स्केलेटन भी यह आसपास ही होना चाहिए हाँ होना तो चाहिए देखो जरा देखते हैं अची तरे से आसपास स्थ स्थ हाँ स्थ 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 सही है स्थ समाल के समाल के एकदम समाल के बुलडी तो डाया न लगता है यह खोपड़ी से स्केलेटन के होगी जो इस बैचारे से गुम हो गए होगी यह कोपड़ी गूम तो हो गई है पर खोपड़ी और ढाचा अलग-अलग क्यों सर हो सकता है कोई जंगली जानवर खूपड़ी को नोच के ले गया हूँ पुरी जिस तरह से खूपड़ी को तोड़ा गया है न लगता है किसी जंगली जानवर का काम नहीं बलकि किसी इंसान का काम है हाँ सर कि जंगली जानवर ने किया होता तो इतनी भूरी तरह तो नहीं टूटी होती और हड़ीयों पे भी कुछ ने कुछ खरोच के निशान तो होते हैं यहां तो आए नहीं सर ये पेल्विस बॉन से तो ऐसा लगता है किसी औरत का ही कंकाल है आपी जीत और फिर ये कपड़ा देखो ये कपड़ा भी तो किसी औरत का ही कपड़ा लगता है ये फैंबरिक तो काफी महिंगा लगता है हाँ है तो किसी समर्दगर की हो सकता है प्रॉपर्टी और अपरटी के लिए मार दिया गया हो इसे ये क्या है ये सैप मिला है सर इस सैप के अंदर एक मच्छर बंदे सर सैप क्या है गोन पेड से जो चिपचिपा पदार्थ निकलता है न वो आई है पेड की गोन आई है सैप लगर सर ये स्केलेटिन के मीचे कैसे आया ये मच्छर लड़की को काटने के फिराट में होगा उसी समय ये सैप पेड से गिरा और मच्छर इस पर दफन हो गया बस इसकी पसलियों में से एक पसली पर ये देखो सेमी सरक्ल जैसा निशा सांके गोली चूकर गई है इस पसली को गोली मारी है इसे किसी ने बिलकुल बस गोली इसकी पसली में लगी और हड़ी को जलाती में बाहर निकल गए बड़ी अजीब बात है सर कोई किसी को गोली मारने के बाद उसका गला क्यों काटेगा आजीब बात तो ऐसा चिन लेकिन भ ये बात तो तम खुनी से जा करके पूछे क्योंकि यहाँ तो कुसी को मालुम है नहीं इसको भी मालुम नहीं जिसने भी ये किया है ना, लगता है बहुत नफरत करता था इससे, किसी बात का बदला लिया है इसने, जरूर पता चलना चाहिए सारूंके, ये कंकाल है किसका. अज़ा सारूंके साथ, इसके स्कल इसकी खोपड़ी से चहरा तो बनाई जा सकता है ना? नहीं सचें, फेस को रिकंस्ट्राक्ड करने में, इन चीकबॉंस की काफी एमयद रहती है और इसका तो चीकबund है ही नहीं, इसलिए इस के फेस को रिकंस्ट्राक करना ना मूमकिन है. सर फिर तो इसकी पहचान करने के लिए हमारे पास वो कपड़ा ही बचता है जो इस किलाज के पास समिला था ठीक से नाप लो एक इंच भी ना जादा होना चाहिए ना कंग बहुत फेमल डिजाइनर हुम है फ्रेडी पलकाच क्या हो रहा है है कुछ नहीं सर अच्छा हुआ सर आप लोग आगे इन से मिलिये यह बहुत बड़ी डिजाइनर है तो तुम क्या अपने शादी का सूट से लवा रहे हो क्या है सर वो क्या ना कभी ने कभी तो शादी करूंगा ना सर तो एक सूट से लवा लेता हूँ ऐसी हरकत रही तुम्हारी तो थोड़ा डाउट लगता है तो तो फ्रेडी शादी की अनिवर्सरी का सूट से ला रहे हो है अगर आपको कैसे पता चला अगर आपको भी कुछ बनवाना होए तो बताएए बहुत फेमर डेजाइनर हूँ मैं पुर्वी जराई ने वो खपड़ा दिखा हूँ इस कपड़े के बारे में आप कुछ बता सकती हैं बता सकती हूँ एसी फेमर्स नहीं हूँ मैं इस कपड़े की तो मैं पूरी कुंड़ी निकाल सकती हूँ यह थन्रिट परसेंट तो लेए यह 80% cotton 20% nylon जबल स्टिक और एंशेंट डिजाइन है यह एंशेंट इसे कितना कितना पुराना है यह यह कोई 6-7 months जे साथ मैंना पुराना तो एंशेंट मतलब पुरातन हो गया फैशन की दुनिया में तो यह एंशेंट है बाब आदम के जमाने का और वैसे भी उस टाइम में भी इस कपड़े को ज्यादा पसंद नी किया लोगोंने एक दम फेल था और मैं तो ऐसे कपड़े को छूती तक नहीं हूँ अच्छा तो फिर कहां मिल सकता यह कपड़ा मुझे क्या पता और वैसे भी यह तो रेडी मेड है चोटी वोटी दुकान पर मिकता होगा अच्छा तो आप यह बदा सकती है इस कपड़े से ज्यादा तर क्या बनता था कर दी ना आपने फिर वोई बात क्या कर दी मैंने मेरी काबलियत पर आपने शक किया अब आपको तो पता ही है कि मैं कितनी फेमस डिजाइनर हूँ और यह तुम्हें इसली बता सकती हो कि इससे वन पीस ड्रेस ही बन सकती है वैसे किस उमर के लोग यह ड्रेस पहना करते थे यह कोई 24 तु 30 और कुछ देखिए मुझे बहुत काम है आपको तो पते है कि मैं बहुत सादा आप बहुत जादा आप बहुत फेमस हैं कर चाहती हैं अपको बहुत बड़ी डिजाइनर और आप इसे कपड़ों को हाथ भी ने लगाती पर क्या आप यह बता सकती हैं कि ऐसे ड्रेस और कहां मिल सकती आपको पता है कि आप बहुत जादा लखी है अच्छा? इस तरह के कपड़े उस टाइम पे ओनलाइन विका करते थे आप किसी भी कपड़ा बेचने वाली वेबसाइट पर जाएए और वहाँ साच कर सकते हैं वहाँ पे आपको इसली एविलेबिल होगे अब मैं जाओ? थेंक्यू राज, वो कपड़े पैकर के लिए आना अभीजे, दया, काम करो सारी ओनलाइन साइज चेक करो देखो, कौन लोग है जो ऐसे कपड़े बेचते हैं और फिर उनसे कस्टमर्स की लिस्ट भी मंगवा जिन्होंने एसे कपड़े ओर्डर किये थे वो लड़की, उन्हीं कस्टमर्स में से कोई एक है उन्हीं में से कोई एक कंफर्म किया था ना, यह एड्रेस है आँ से, ओनलाइन रिकॉर्ड से पता चला है कि तीस लोगों ने खरीदा था अब सिर्फ चार बजे आप मेंका है काई रे, तुझे क्या में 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 दिख रही है क्या मेरा नम निदी है निदी, इस घर की मेड निदी? हाँ, यहां की काम वाली, बोलो, क्या चाहिए? देखो, हम लोग C.I.D. से C.I.D.? मेंका मेंडम को बुलाओ, सरा आइए, सर आइए, अंदर आइए निदी, कौन है यह लोग? और गर के अंदर कैसे आगए? साब, यह हम लोग C.I.D. से हैं सरा, मेंका जी को बुलाइए, उनसे कुछ बात करनी है मेंका? जी हां, मेंका वो यहां नहीं है यहां नहीं है, तो का है वो? देखिए, आपने जितना पूछा, मैं आपको बदा चुका हूँ आपका उनसे रिष्टा क्या है? मेरी पत्नी है वो I mean पत्नी थी पिर तो आपको मालू होना चाहिए, कि वो कहा है और कब आएंगी? देखिए, मुझे उसके बारे में कुछ भी नहीं पता और मैं उसके बारे में आपकी कोई बद नहीं कर सकता अच्छा ठीक है, आप ज़रा यह कपड़े देखिए इने पैचानते हैं आप यह तो किसी जड़की कपड़े है मैं इसे नहीं पैचानता अच्छा पहले आपको यह नहीं पता कि आपकी पतनी कहा है अब आप उसके कबड़े भी नहीं पैचान रहें कमाल है आप कोँ है? मैं, मैं सेरिंग की सेक्रेट्री हूँ सेक्रेट्री? घर पे? या घर पे ही दबतर बना रखाया आपने? नहीं सर, यह तो एक डिक्टेशन के लिए यहां पे आई थी अच्छा अच्छी सर, आज सुभा से मेरी तबेद बहुत खराब थी तो मैंने से यहां गर पे बुला लिया देखिये, हमारा जानना बहुत ज़रूरी है इसलिए ज़रा दिमाग पे जो डाली और बताइए मेन का कहा है और कब आएगी? सर, मैं सच कह रहा हूँ, मुझे कुछ भी नहीं पता पर वैसे भी दो मेने पहले, वो यहां से गाइब हो चुकी है दो मेने से गाइब है आपने पुलिस में कम्प्लेंट भी नहीं लिखवाई, क्यों? सर, मैं बताती हूँ, एक मिनिट हाँ सर, ये, मेरी डाइरी के हिसाब से दो महीने पहले आपकी बीवी गाइब होई थी और आपने शर्म के मारे मिसिंग कम्प्लेंट नहीं लिखाई ताकि किसी को भी पता नचल जाए अच्छा, तो ये बात है सर, दो महीने से बीवी गाइब है और सेक्रेटरी घर पे, मुझे तो दाल में कुछ काला लग रहा है आपको याद नहीं आ रहा ना, आपकी बीवी कहा है आप एक काम करी हमारे साथ जरब बीरों में चलिए थोड़ा समय गुजारेंगे तो आपकी याददाश वापस आजाएगे सर, वो हम कहीं जा रहे थे मैं भी चलू सर क्यों नहीं? चलिए नहीं सर, मुझे याद आ रहा है सर मैं बताता हूँ आपको बताईए सर, आपके सारे सवालों के जवाब आपको कैमपल्स शिपिंग कंपनी में मिल जाएगे कैमपल्स शिपिंग कंपनी? सर, उस मेने का नाम की आउरत देदा मेरा गर बसने से पहले ही उचार दिया, सर देखे, हम आपके परिशानी समझ सकते हैं लेकिन हमारा तरुन से मिलना बहुत ज़रूरी है इसलिए प्लीज बताईए तरुन कहा मिलेगा हमें सर, वो भी उसी दिन से गायब है जिसन मेनी का उससे मिलने यहां पर रही थी इस बात को तो दो महिने हो चुके हैं तो क्या तरुन दो महिने से? आज सर, दो महिने हो गए मैं उसका इंतिसार कर रहे हूं सर वो मुझसे मिलने तक दिया सर, दो महिने से मुझसे शादी का वादा करके गया था और यह देखिये सर मैं बहुने उसके लिए गिफ लेके रख था मैं, मैं क्या करूँगी सर सर मैडम, चलिए चलो सर मेनका के साथ-साथ तरुन भी गायब है पिछले दो महिने से कुछ समझ में नहीं आ रहा है सर तरुन का फोन नंबर होगा न आपके पास जी सर है फ्रेडी, फोन नंबर लो देखो फोन जिन्दा है क्या और अगर है तो पता लगा हो कहां पर है यह सर सर काफी परिशान है तरुन के इस तरह चाना गायब हुजाने से तरुन को भी तुगायब ने किया तरुन को भी तुगायब ने किया वह सकता है इस दीरश पर कड़ी नजर रखनी पड़ेगी हमसे मिन्ने के बाद वो बॉकलया जरूर होगा कोई न कोई गलती तो जरूर करेगा हो जरूर कोई न कोई गलती करेगा अच्छे भाई साब आप बड़े आराम से अंदर छुफ करके वैठे हम् कोई बात नहीं आज मैं भी आपको बाहर निकाल के रहूंगा ज़े कुछ भी हो जाए क्या हो आइसर आपको अब कबसे बीचारे इस मच्छर के पीछे पढ़े एक मक्छर इनसान के पीछे पढ़ना के अ entitled पॉरेशान करता है न तारीगा वो तो है मैंने सोचा आज मузुच्छर के पीछे पड़ी जाता ओ इतियास गवाय वे आज तक मच्छर इनसान का को जूसता है लेकिन आज सालू के इस मच्छर का खुन चूसेगा एक मच्छर इंसान को क्या बनाता है तरिका क्या बनाता है डेंगू का मरीज बनाता है एक मच्छर इंसान को डेंगू का मरीज बनाता लेकिन ये मच्छर इंसान को एक कैदी बनाएगा मतलब ये तारीका के इस मच्छर का खून शायद हमें खूनी का पता होताएगा तरून बेटर तरून दर्वाजा कुलो दर्वाजा कुलो बेटा मम्मी बाहर खड़ी है अले ऐसी के तैसी कुलो दर्वाजा मेनका भी तरून की दोस्त और शीना भी तरून की दोस्त लेकिन एक के बन गई है लाश और दूसरी रो रही है इस तरुन को तो इन बातों का जवाब देना ही पड़ेगा जवाब देना ही पड़ेगा वह यह क्या गन? मेनका को गूली से मारा है अब आप तरुन के घर में एक गन मिलते है और वो भी चुपा के रखी हुई सर जरुन मेनका को इसी गन से मारा हूँ लेकिन सर मेनका की लाश के पास तो में कोई गुली मिली ही नहीं इतर की खुश्बू खुश्बू यहाँ पर ज्यादा है इस बैरल पर हो सकता है कि गन पे लगी हुई खुश्बू इस ब्रैक को लग गई होगी हाँ फ्रेडी हुआ तो ऐसा ही है जिसने भी इस गन को हाथ लगा है न उसके हाथ पर इतर था उसने इस गन को ऐसे उठाया होगा तो हाथ के उपर जो इतर था बैरल पर आ गया हम लोग इस खुश्बू को डूंड सकते हैं मगर सर खुश्बू को डूंडेंगे किसे परफ्यूम की दुकान से लालाला आईए आईए महरवान हो ये न परेशान शोक से लीजिए इतर की खुश्बू यहाँ देखे आ तो गए हैं हम लेकिन हमें यहाँ इतर की जानकारी चाहिए जानकारी? अजी जनाब समझिए हमारी भी लाचारी करते हैं इतर की दुकानदारी कुछ लीजिएगा तब देते हैं जानकारी अरे देखिए श्रीमान हम है थोड़े परेशान अगर इतर की करेंगे पैचान तो बच सकती है किसी की जान वहा, वहा क्या गीद गाये आपने अची रंगे जमाया आपने अजी अब आप हो गए हमारे खास तो बताईए कौन सा इतर है आपके पास यह है जनाप यह तो इतर नहीं यह तो शस्त्र है जी जान देने का अस्तर है इससे खुश्बू तो नहीं आती हाँ, जान जरूर जाती है सुनिये इसे सुन कर देखिए और बताए कौन सा इतर है यहां सुनगे श्रीमान, यहां पे और देखिए कौन सा इतर है इसमें सुनगे, सुनगे, सुनगे इतर आपको कहां से मिल गया है? अरे वो छोड़ो ये बताओ ये इतर रखते हो तो दिखाओ जी ना ना ये इतर बड़ा रेर है इसकी रखनी पड़ती बड़ी केर है इसकी प्राइस है बहुत जादा इसलिए यहां रखने का है ना कोई फाइदा कहा मिलेगा ये ये तो आपको डिस्टिबिशरी बताएगा क्योंकि वो बड़ा बगीचा है मैं छोटी क्यारी हूं वो बड़ा डीलर है मैं छोटा मोठा व्यापारी हूं जी एक निट जापूरी ये जो है तरुन के फोन की लोकेशन है ये सारी जगा देख के बताओ कहां है आपका वो जो व्यापारी है इस तरफ कहां दुकान है उसके तरुन कौन है जिसकी एक गन है ये पशुआ लिगन ये गली नंबर आठ में डिस्ट्रूबिटर की दुकान है नाम है उसका चैला पर दिल का है बहुत मेला त्यान रखना आदमी बड़ा गंदा है और मुझे लगता है उसका तो नंबर का तंदा है thank you अरे चैला ने एक बार जबान दे दी तग काम तो अपने आपो जाना है you understand chill man chill अब च्ष्श्ट सवाल तुमने सवाल आम पोचेंगे चैला से सवाल chill man chill जिल तो हम हो जाएंगे जब तुम हमारे सवाल का सही जवाब दोगे तो और अगर नहीं दिया तो हम तुमें बरफ की सिल्ली पर लीटा-लीटा के चिल कर देंगे फ्रेडी क्यों डरा रहो बिचारी को ये तो वैसी बता देगा है नहीं इसे बचानते हो अहाँ सर्फ फिल्मों में देखा है सर्फ एरो आता है गुंडे पर तानता है गूली चलाता है धाय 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 सर यह तो कॉमेडी की मूड में लग रहा है हाँ, चलो अब इसे ट्रेजरी भी दिखा देंगे अब ये इत उसी गन से उड़ा दो इसे सर, सर ये ये क्या कह रहे है आप? ये ठीक है सर गन तो वैसे भी इल्लिकल है इसके खून का इल्जाम हमारे उपर आएगा अबे नहीं चिल मैं, चिल तुम लोग चला को डना क्यों रहे हो? ये बहुत गलत बात है देख अमें पता है तो इत्र के धंदे के नाम पर हतियार का नाजाज धंदा करता है ये गन तुमारी है न? जो तरुम ने ली थी क्यों?! सर लगता है ये इतनी आसानी से बोलने वाला नहीं है महुरत निकुला हूं क्या? मैं बिना महुरत इता उता हूं हाँ सर ये गन तरुम का है तरुम इंचारे, पता काही है? गंनाइन है? अगर तुमेस पता नहीं तुन कहा है, तो पेनुस्हे पास गन कैसे पहुंचाई तुमने? मैंने गन नहीं पहुंचाई, उसीड लेन आया थ´ संथा, उसे लेकर अहे कर आया थ´ छोप ! चब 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 च अ एकचब चब चब मताता हूँ सर मताता हु सर ुफ तु उसराई? तु मजचर का कऊन चूसरा है? ये तारीका बता रही थी अपनोंने शिकायद किये ना ने? नई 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 यaders चूसरा था मच्छर का खुण चूस है तो क्या पता चला? मच्छर से खुणी का पता चला क्या? मच्छर से खुणी का पता? हाँ मतलब मच्छर के अंदर अभी भी खुण है? हाँ बस यह मच्छर गौन में फसकर के मर जरूर गया था लेकिन इसके अंदर जो खून था वो वैक्यूम की वज़े से बचा रहे है हाँ सर लेकिन इससे खूनी का उपता कैसे चाला इस मच्छर ने सैप में फसकर मरने से पहले जिसका खून चूसा था वो खून खूनी का था तर वो खून लाश का भी तो हो सकता? नहीं सचिन लाश का दिये ने और उस मच्छर से मिले खून का दिये ने मैच नहीं करता इसलिए खून खूनी का ही है और एक बात बस इस मच्छर के खून में हमें सिकल सेल एनिया के लक्षन दिखाए दिए हैं जबकि लाश के खून ने ऐसा नहीं है सिकल सेल्स सिकल सेल्स मैं बठा तब क्यों सिकल जटेर्स एनिमीया के मरीज के डड़ ब्लड करक बसल्स लाल वर्ख्त art कोशी है गोल लेती है वो ऐसी ह siendo जाती है यह देखो यह बिस तरहेके इस प्धर है कि यह सिकल सेल्स एनिमीया और यह नॉर्मल रेड ब्लड सेल्स हैं। सही मात्रा में अक्सिजन न मिलने की वज़े से रेड ब्लड सेल्स सिकुड जाते हैं। ऐसे मरीज को जोइंट्स में पेंड रहने लगता है। और उसे फेपड़ की बीमारी होती है। तो फिर या अदमी जरूर हॉस्पिटल के चक्कर काटता होगा। जरूर बोस। और एक बात। यह बहुत रेर डिजीज है। और किसी को नहीं होती है भीमारी है। फिर तो सर इसे पकड़ना असान हो गया। बिल्कुल सजिन। बदासपास के जितनी भी हॉस्पिल्स है। सब में जाकर के पता करो। ऐसे कितने मरीज हैं जो सिकल सेल अनेमिया का इलाज करवा रहे हैं। अब कुल? संतोष. हाँ मैं संतोष ही हूँ। काम क्या है? अरे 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 आप लोग कौन है? क्या कर रहे? आसा रही कर सकते हैं? बोले नो अपनी इजजद है भाही? यह क्या है? वेसे बटा करने के लिए तो बहुत कुछ कर सकते हैं। फिलाल तु यह बता, तृरुन को जानता है? किसी किसी तरुन को मैं नहीं जानता हूँ। अबे, चुप-चाप से बता बनाए हीमान खड़े ना सामने इनका हाथ ना धाई किलो का है कान के नीचे पड़ेगा ना तो उठेगा नहीं, उठ जाएगा समझ मेंने आएगा कहां परे तू? पंकच पंकच का इडिया भी बात अच्छा है उठाने वाला है? हाँ बचाओ बचाओ मुझे, मुझे छोड़ दो ने, मुझो ना, मुझो ना दिरे, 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 उठादो मुझे दिरे, दिरे, दिरे तरुन का address बताओ, तभी छोड़ेंगे साहब साहब, मैं माजी का सथाने कहता हूँ साहब मैं किसी तरुन को नहीं जानता हूँ ना तो मुझे उसका address बताए साहब अगर तरुन का address मालून नहीं, तो तुमारा अगला address होगा hospital, और फिर हमारा jail बताओ जली बताओ जली साहब, साहब साहब जली का जो अकरी मकान जाब साहब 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 अगे, भी को होना है साहब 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 कि शीना साहब शीना तुम्हीं सॉनी सॉनी तुम्हारी शकल देखकर नहीं डरा तुम इतने जोर जोर से दरवाजा खटखटा रही थी ना तो बस उस हटबड़ाट से मैं डर गया वो क्या है ना तरुन मैं तुमसे इतना प्यार करती हूं ना बस इसलिए शेना तुम्हें किसने बताया कि मैं यहाँ पर हूं तरुन मेरा सच्चा प्यार यहां कीच लाया मैं तुमसे मिलना चाहती थी ना इसलिए शेना तुम मुझे समझ नहीं रही हो पता है तुम मेरे प्रॉब्लम के है कि तुम मुझे नहीं समझते हो एक्चली ना तुम मेरे जजबात को समझ नहीं नहीं चाते और एक मैं हूं मतल तो मेरे प्यार से कोई मतलब भी नहीं है। तुमें सिर्फ यह पढ़ी है कि मुझे यहां पर कौन लाया था। ये ये लाया था मुझे यहां पर। संतोष? तो तो इतना सूजा हुआ कैसे है? अरे इस सब हैसे ही? तर असल क्या है ला? मुझे मार खान का सोखचराया हुआ था। मुझे रास्ते में, एक लंबा च्वरा पहलवान मिल गया साध्जवर के प improvements कि मैने उन्से कि भैया पहलवान आज मुझे मार खान का मार बाधा सोख चरहाया हुआ है मुझे मारो Scan! पहलवान ने का ऐसा? तो मैंने कहा, बैया हिस्ताही परलवाल लपत्या मारी बिंती मान गया पर्लियादी शुम एहहम, लभदी शुमर उम्मार भाइ, तू जा कह रहा है हारे भाइ, हम जा नहीं रहे हम को ले जाया जारा हाभाई क्या? तुमको नो अभी जो पहलबान की बात नहीं कर रहा है सर वही है भाई यहाई क्या अभी चौकने की जरुद नहीं है तेरा मार खाने का शौक मैं पुरा करूँगा नहीं नहीं सर मुझे मार खाने का कई शौक नहीं है जान से मारने का शौक है ना? और यही शौक पुरा करने के लिए तुमने मेन का को मार डाला क्या? मतलब तुमने खुन किया है? मतलब यह तुमने पुरे आशिक होने के साहथ साहथ यह खुनी हुए Oh God, मेरी तो जिन्दगी स्पोईल हो गई नहीं नहीं हुआ अब चुपचाप हमारे सवालों का जवाब दे वरना अगला थपड मेरा पड़ेगा नहीं नहीं सब के सामने कुबूल किया तरुन के लेको बॉस मैं उस सच्चाए की बात कर रहा हूं जो मच्छर ने मुझे बताई है फिर तुम अच्छर को लेकी शुरू हो गया बहस सव बात के एक बात के एक बात तरुन का ब्लड उप है वो पॉजटिश अग ऑर मच्छर में जो खोन मिलाया उसका ब्लड उप है ए-बी फॉजटिश तो साफ हैं चरुन में खोन नहीं किया तो पर तरुन ने जूट क्यों बुला क्यों और फिर खोनी कॉन है सर, सखूनी कौन है वो यह रिपोर्ट बता सकती है शहर के सारे सिकल सिल एनमिया पेशिंस की यह डीटेल रिपोर्ट है और इतने सारे पेशिंस में यह एक ही फीमेल है जिसका ब्लड ग्रूप है अबी पॉजिटिफ और जिसके डीटेल्स उस मच्छर के मिले खून से नाच होते है निधी यह निधी नाम कुछ सुना सुना सा लगता है निधी पता लगाना पड़ेगा किस हॉस्पिटल में इलाज हो राए इसका अब यह उस निधी के आने का वक्त हो गया है यहीं से डॉक्टर राकेश के के वन पर नजा रखते हैं है एक्स्क्यूज मी डॉक्टर राकेश जी रूम नंबर सेवन ओके एक लड़की है तो कोई यह निधी तो नहीं है कि अ जिए तो अधारे तुझी क्या में का में दिख रही है क्या मेरा नम निधी है निधी तो यह नहीं हो सकता सर यह तो में का है निधी नहीं है सर क्या बक्वास कर रहे हो तुम में का कैसे हो सकती है सर मैं बक्वास नहीं कर रहा हूँ आप मेरा यकीन कीजिए यह में का ही है क्या में का अपनी एगर में नोकरा नहीं बंद कर काम कर रही थी तो जिसका कंकाल मेला फिर वो कॉन है? सर, मेरा यकीन कीजिए यह मैन का ही है मैने इस अपने हाथों से गॉली मारी है सर जिए नहीं हो सकती सर अरे, समालो अरे जाओ इसे लिजाओ वजिए लाली की कोशिश करो, जल्दी से जल्दी जाओ अच्छा हुआ सर, हम लोग होस्पिटल में यहीं पे बेहोश हुआ है, यहीं पे एड्मिट करवा देते हैं जाओ जल्दी समाल के समाल सर यह बड़ी तगरी प्लानिंग के साथ किया गया खून है इसमें तरून को लगा कि उसने खून कर दिया मगर दरसल खून हुआ नहीं और असली खूनी ने उसके आड में किसी और का खून कर दिया अभी जीत और अपना गुना चुपाने के लिए तुल्दी ने अपने कतल का नना टक किया है ताकि किसी को इस पर शक्न जाए और सर जिसका भी खून हुआ है उसे पहले गूली मारी और फिर उसका गला काटा एकाम इसका अकेली का तो नहीं लगता बिल्कुल सही कह रही हुए किसी अकेली का काम नहीं है इसलिए ड़्टर राकिश को आमने कह दिया है कि वो नीजी को कहे कि किसी अपने को साथ में लेकर रहा है देखो, मैं तो बस यही सलास दे सकता हूँ कि तुम किसी अपने को यहां बुला लेकिन डॉक्टर अरे देखो, अब हम तुम्हें अडमीट करने में बहुत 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 भी नहीं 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 सकते अरभई बहुत सारी फॉर्मलिटीज होंगी और साथ में तुम्हारा ख्याल रखने के लिए और तो कही चाहिए ना इसलिए मैं कहता हूँ कि तुम किसी अपने को यहां बुला लो इसकिस मी, रूम नंबर सेविन किदर है, राइड लेगे फर्स्ट राइड यह मैं सरिंग की सेक्रेटरी हूँ तो तीरज की सेक्रेटरी है? तो मतलब यह सब मिले हुआ है? यह अपने हाथ से निकल लिने पाए सी आईटी? निधी, भागो! ए, रूप! ए, निकतानी है, ए! निकतानी है! प्रणाविए, शो इक, है बीए, बाइए, बाईए, बाईए, बाईए! इतने बड़े होस्पिटेमने लाइटिटिसे आसकती है एमर्जंशी पेसिम को खाता है हाँ जन्रेटोर तो आन खनना चाहिए अले सेक्यूरिटी, में स्विच का है, में स्विच उस तरह पर, आयो दिखाव दिल गसर ले चाहिए उस जतो ऐरेपी, बप्wen आइए पाहे जुझर। हुशर। कि दुटर। चुट। चुटुट। चुट। हाए हम नहीं मारें उसे, हम नहीं उसका गून किया है क्यों, क्यों मारा? बदला लेने के लिए कैसा बदला? जरुन और नहीरत से हमारे संदगी घराब करने का बदला उन्नों ने मिलकर हमसे हमारे सब कुछ चील लिया उसका बदला एक तीर से दो निशाने, बेनका का खून करके हमने धीरज और तरुन के ऊपर उस खून का इल्जाम डाल दिया और वो गोली, गोली कहां गई, जे तुम्हें लगी थी वो नेकली गोली थी मैने गनसी निकाल कर गोली जेंज कर दी थी तुम दोनों ने बदला लेने के लिए मेनका और धीरज को अलग कर दिया और फिर निरी तुम, मेनका बनकर तरुन को बेवभूब बनाने लगी तुम्हारा प्लैन यह था कि तरुन तुम्हें मेनका समझ कर तुम पर गोली चला दे हैं तुम्हें क्या लगा दीरे और तरुन के सामने तुम लोग का राज कभी खुलेगा नहीं राज नहीं खुल सकता ड़सर क्योंकि दोनों इक दूसरे को चाजती ही नहीं थे सारे राज एक ना एक दिन खुली जाया करते हैं कोशिश तो तुमने बहुत की थी कि मेनका की लाश मिल जाया और धीरज फ़स जाया पर ऐसा हुआ नहीं और इसलिए तुमने मेनका की खुपड़ी निकाल कर बाहर रख दी ताकि किसी की नदर उस पर पढ़ जाया और धीरज और तरुन पकड़ जाया है ना इतना दिमाग चलाया बहुत साजी सरची पर एक बात भूल गए तुम भूल गए इंसाफ नाम की भी एक चीज होती है जो अपना रास्ता टून लेती है मुझरिन तक पहुचने का कानून तुम्हें कभी माफ नहीं करेगा कड़ी से कड़ी सजा मिलेगी तुम्हें शायद पाँजी होगी